हे वरेबरेबर में वेलकम बाक टू कोचिफाई आज हम अपकविंग जो भी स्पोर्ट्स इवेंज होने वाला है वो सारे स्पोर्ट्स इवेंज को डिसकस करेंगे ठीक है यह एक बहुत इंपोर्टन टॉपिक है आपकी आने वाली सारी एक्जाम्स के लिए आज दिव टू कोविड कुछ चेंज़े आए है वो सारे चेंज़े आज हम इस वीडियो में कवर अप करने की कोशिश करेंगे यह वीडियो बहुत इंपोर्टन वीडियो होने वाला है तो आपको इसे स्कीप नहीं करना है जो भी चेंज़े से और जो भी इंपोर्टन एवेंज होते है साल बर में जिससे एक्जाम्स को पूछ जाते है वो सारे इवेंज को इस वीडियो में मैंने कवर अप किया है तो आपको इस सेशन कम्प्लीट एंड तक देखना है इसे थोड़ा भी स्कीप नहीं करना है जो भी चेंज़े सोए द्यू टू कोरोना हमने इसमें सारे कवर अप किये तो स्टार्ट करते है सेशन को तो सबसे पहले देखते है फीफा वल्ड कप फीफा वल्ड कप जो होने वाला है 2022 का वो कतर में होने वाला है और 26 का जो होने वाला है वो कैनेडा मैक्सिको और यूएस में होने वाला है तो फीफा वल्ड कप अगर पूछा गया तो आपको ध्यान में रखना है 2022 का जो होग वो कदर में होगा मतलब आने वाला and 26 का जो होने वाला है वो Canada, Mexico और US में होने वाला है next आता है FIFA under 20 men's world cup तो यहाँ पर changes होए है कुछ यह जो होने वाला था यह 2021 में होने वाला था due to COVID इसे postpone कर दिया गया और अब यह 2023 में होने वाला है 2021 में भी यह इंडोनेशिया में होने वाला था and 2023 में अब यह होने वाला है तब भी यह इंडोनेशियम में ही होने वाला है तो आपको ध्यान में रखना है exam में अगर थोड़ा deep में question पूछा गया तो यह पूछा जा सकता है कि under 20 का जो FIFA का men's world cup था जो 2023 में होने वाला है इंडोनेशिया में वो इससे पहले कब होने वाला था अगर बहुत deep में पूछा तो ऐसा पूछा जा सकता है इसलिए आपको पता होना चाहिए कि 2021 में होने वाला था बट यह पूस्पान होकर 2023 में होगा और वो इंडोनेशा में होने वाला है जो हाइलेटेट पोश्चन है वो सारे चेंजेज है तो अब यह 2022 में होने वाला है और इंडिया में होने वाला है टो अंडेशा तार यह वाला है तो अन्डेशा में होने वाला है तो इस स्लाइड में जो भी यलू कशल का मार्क्ष्च है वो सारे चेंजेज होंगे इनके य aun्डेशा को में होगा व्यमें तो इस न्यूट 25 थांडेशा में हो वो फार वी striving salary 31 में होगा इम्जाद विमें सका Under 17, 20, 22 में होगा and Means का Under 17, 23 में होगा previous ये 21 में होने वाले थे यहाँ पे, जहाँ पे होने वाले थे वो destination change नहीं होए Under 20 का Indonesia में होने वाला था Indonesia में ही होगा Women's का 2021 का जो India में होने वाला था वो 22 में India में ही होगा मेंस का जो 21 में पेरू में होने वाला था वो 23 में पेरू में ही होने वाला है ठीक है I hope आपको समझ जाओगा इसी के साथ आपको एक बात और ध्यान में रखनी है वो है FIFA का जो headquarter है वो Zurich Switzerland में ठीक है यह भी एक important है exam में headquarter भी पूछा जाता है इसा आपको ध्यान में रखना ह है बहुत important है सारे आपको अच्छे से ध्यान में रखना है next हम discuss करेंगे सारे olympics and para olympics के events ठीक है सबसे पहले हम olympics देखेंगे olympics में आता है सबसे पहले summer olympics ठीक है तो summer olympics यह पोस्पॉन हुआ है ठीक है choose be slide में आपको yellow mark दिख रहा है that means उसमें कुछ changes हुआ है ठीक ह 20-20 में होने वाला था but 20-20 का अभी पोस्पॉनों के 2021 में होने वाला है और टोक्यो जपान में होगा ठीक है दिन आपका होगा 2024 का पारिस फ्रांस में यह exam में पूछा गया question है olympics के events तो specially पूछ जाते तो आपको यह जो slide है यह thoroughly learn होना चाहिए ठीक है यह exam में पूछा चा चाहिए फिर वो कोई भी exam हो यह topic ऐसा है कि कोई भी exam में पूछा जाता है ठीक है तो यह topic आपको पूरा completely आना चाहिए जितने भी games होते है main important games हो सारे मैं इस video में cover up किये तो वो सारे आपको पता होने चाहिए ठीक है तो 2021 का जो olympic होगा वो टोक्यो जपान में होगा 2024 का होने वाला है वो Paris France में होगा and 28 का जो होगा वो LA USA में होगा Los Angeles USA में होगा ठीक है अब इस साल Olympics में हर बार कुछ games को add किया जाता है तो 2024 में breakdancing को add किया गया है यह ध्यान में रखने वाला question है ठीक है तो 2024 में जिसे add किया गया है वो है breakdancing ठीक है दन हमारा आता है Winter Olympic 2022 में जो Winter Olympic होने वाला है वो Beijing China में होने वाला है and 26 का होने वाला है Millen and Cortina Italy में ठीक है 2022 का होने वाला है Beijing China में and 26 का जो होने वाला है वो Millen and Cortina Italy में होने वाला है दन आता है हमारा पहला ओलम्पिक ठीक है सिंपल सी एक हिंट है यहाँ पे आपको एक ट्रीक है आपकी यहाँ पे जहां पे भी Olympics होने वाला है Summer और Winter वहीं सारे पारा ओलम्पिक होने वाले ठीक है वहीं पे होते है ठीक है तो आपको पारा ओलम्पिक एस्ट चुलन करने की जरुरत नहीं है ओलम्पिक जहां परे महीं पारा ओलम्पिक होता है ठीक है तो समर का जो अगिन 2020 में जो पारा ओलम्पिक होने वाला था वो 21 में पोस्पान हुआ जो कि टोकियो जपान में होगा 24 का पारिस फ्रांस में होगा 28 का एले लॉस एंजलेस यूसे में होगा विर्ड़ ओलम्पिक 2022 का बिजिंग चाइना में होगा 26 का मिलिन काटिना इटली में होगा ठीक है अब 2022 ओलम्पिक में जो न्यू प्रेसिदेन्ट बने है वो बने है Sikiro Hashimoto इससे पहले जो थे वो यो शिरो मूरी थे अभी जो बने है New President बने है, Olympics के, वो बने है, Siko Hashimoto, ठीक है, Siko Hashimoto बन गई है, हमारी New President Tokyo Olympics की, इससे पहले जो थे, वो Yoshiro Mori थे, यह important है, यह अभी February में changes हुए है, तो आपको ध्यान में रखना होगा, एक्जाम में पूछा जा सकता है, कि जो New President बने है, Tokyo Olympics के, वो कौन से बने है, वो कौन बनी है यह actually women है, Siko Hashimoto, ठीक है, जिनोंने replace किया है, Yoshiro Mori को, the next हमारा आता है, Cricket, ठीक है, तो हम सारी Cricket को यहाँ पर discuss करेंगे, तो सबसे बला हमारा आता है, ICC Cricket World Cup, जो की Mains का होता है, 19 में जो यह हुआ था, यह England and Wales में हुआ था, सभी को बता है, 19 में का जो Mains का Cricket World Cup हुआ था, वो England and Wales में हुआ था, अब यह होने वाला है, 2023 में, इंडिया में, ठीक है, अब जो changes हुआ है, वो women's में हुआ है, ICC Women Cricket का जो World Cup है, यह 2021 में होने वाला था, ठीक है, बट अब यह 2022 में होगा, same destination New Zealand में, ठीक है, 2021 में होने वाला था, बट अब कब होने वाला है, 2022 में होने व चुआ है, ठीक है? तो ICC T20 World Cup में होगने वाला है 2021 में वो, India में होने वाला है, एकिस का T20 World Cup जो है, वो इंडिया में होने वाला है, लेकिन, जो 22 में होने वाला है यहां पर Australia मैंने mention किया इससे पहले यह 2020 में ही होने वाला था ठीक है तो जो 2020 में होने वाला था ICC D20 का World Cup वो उन्होंने postpone कर दिया 2022 पर क्यों कि 21 में already इंडिया में होने वाला है ठीक है और 2020 का जो due to COVID नहीं हो पाया तो वो उन लोगोंने 2022 में postpone किया जो कि आपका Australia में होने वाला है ठीक है तो यहां पर जो major change हुआ वो यह हुआ कि Means का जो D20 World Cup होने वाला था 2020 का वो postpone होकर 2022 में होगा और वो Australia में होगा और इस साल का मतलब 2021 का जो होने वाला है वो इंडिया में होने वाला है चीक है देन आते है हमारा ICC Women's T20 का World Cup 2020 का जो हुआ वो Australia में already हो चुका था उसके बाद lockdown लगा इसलिए 2020 का जो Women's का था वो Australia में हो चुका था बट अब वो जो होगा वो 2023 में होगा I hope आपको समझ आ रहा है ठीक है आपको जदा इयर्ज में confusion नहीं होना है मैं आपको थोड़ा अगर depth में अगर question पूछा गया इसलिए मैं आपको इयर्ज में explain करूँ तो आपको after COVID ये सारे changes में आपको explain करूँ ठीक है आज से जो destination है वो change नहीं हुआ है आपको जो changes हुआ है वो years में हुआ है ठीक है तो 2022 में South Africa में जो होने वाला था ICC T20 का World Cup वो अब 2023 में होगा I hope आपको समझ आए होगा ठीक है इसके साथ आपको जो ध्यान में रखना है ICC का जो headquarter है वो UAE में ठीक है United Arab Emirates UAE में है ICC का headquarter और ICC के जो chairman recently appoint CEO है मनु सानी ठीक है तो आपको यह ध्यान में रखना होगा important है बहुत बार पूचा जाता है कि ICC की chairman कौन है जो भी recently appoint हुए वो है Greek पाकले and CEO है मनु सानी ठीक है बढ़ते है next, next आते है हमारे hockey के events ठीक है women's का जो hockey का World Cup हुने हुआ था 18 में वो आ था लंडन में हमने उससे अभी जो होने वाला है उसका एक previous event पड़ा है and जो भी होने वाला है वो हमने discuss किये ठीक है क्योंकि बहुत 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 एक्जाम में ऐसा भी पूचा जाता है कि 18 में कहां पर हुआ था ठीक है तो आपको इसका previous वाला भी पता होना अच्छी है जो upcoming है वो भी पता होना च्छी इसलिए मैंने previous वाला भी cover up किया तो 18 का जो women's का hockey world cup हुआ था वो लंडन में हुआ था and अभी जो 2022 का होने वाला है वो टेरेसा spend में होने वाला है ठीक है दिन आता है men's का hockey world cup 18 में भी ये भूवनेश्वर उडिसा इंडिया में हुआ था 2023 में होने वाला है वो में रखना होगा आपको men's का hockey का world cup जो है वो 18 में भी इंडिया में हुआ था भूवनेश्वर उडिसा में और 2023 में होने वाला है वो भी भूवनेश्वर उडिसा में होने वाला है और women's का 18 का लंडन में हुआ था and 22 का जो होने वाला है वो टेरेसा spend में होगा ठीक है होने वाला है होने वाला है बेल्गरेट सर्विया में यहां पर चेंज आया है ठीक है अब यह बहुत important है आपको ध्यान में रखना होगा actually 2021 का जो होने वाला था मेंस का world boxing championship वो इंडिया में होने वाला था बट यह क्यों नहीं हुआ क्योंकि इंडिया ने जो है होस्ट की एक फीज होती है वो उन्होंने पेनी की इस वज़े से इंडिया का कैंसल कर दिया गया और वो चींच करके बेल्गरेट सर्विया में होगा ठीक है 2021 का मेंस world championship जो था वो इंडिया होस्ट करने वाला था बट डिव टू उन्होंने जो एक होस्ट पी होती है वो उन पेल्गरेट सर्विया में यह important news है यहाँ पे Change हूआ है वो destination में चेंच हुआ है तो इंडिया से change करके अब यह होगा वो बैल्गरेट सर्विया में थोगा देन निक्स्ट आते है हमारा 2023 का 2023 का होगा बोगोटा कोलंबिया में देन आते हमारा विमेंज का वर्ल बॉक्सिंग चांपियन्चिप 2019 में जू ये हुआ था ये हुआ था उलन उर्षिया में and 2020 में भी हुआ बोगोटा कोलंबिया में ठीक है तो मेंस का जो होगा 21 का वो होगा बेलकरेट सर्भिया में इस साल 23 का होगा बोगोटा कोलम्बिया में में मेंस का भी होई होगा मेंस का बोगोटा कोलम्बिया में होगा दन हमारा आते है वी मेंस का 2019 में जो हुआ था वो उलन उड रशिया में हुआ था and 2020 का जो हुआ था वो अगेन बोकोटा कोलंबिया में हुआ the next आते है हमारे Asian Games ठीक है Asian Games में हमारा 2022 का जो Asian Games होने वाला है वो Hangzhou China में होने वाला है and 26 के जो होने वाला है वो होने वाला है Nagoya Japan में ठीक है 22 का जो होगा वो चाइना में होगा Hangzhou China and 26 का जो होगा वो होगा आपका Nagoya Japan में then Asia कब जो होगा वो 21 का मतलब इस साल का जो Asia कब होगा वो श्रिलंका में होगा and 2022 का जो होगा वो पाकिस्तान में होगा ठीक है then next आते है हमारा IAAF मतलब की International Association of Athletics Federation ठीक है यह होता है इसका Championship होगा वो 2022 में होने वाला है यूगने US में जो की 21 में होने वाला था मतलब की इस साल होने वाला था ये event इस साल होने वाले थी यह Championship बट यह पोस्पाउन हो गई है तो यह अब होगी 2022 में यूगने US में then 23 का जो होगा आपका पुंडापेस्ट हंगरी में होगा I hope आपको clear हुआ होगा और IAF का जो headquarter है वो मुनाको में ये भी आपको ध्यान में रखना होगा ठीक है ये भी important है कि IAF का जो headquarter होता है वो मुनाको में है ठीक है then next आते है हमारा commonwealth games तो 18 के जो commonwealth games है वो हुए थे Queensland Australia में 2022 के जो होने वाले commonwealth games वो होने वाले बर्विंगम इंग्लैंड में ठीक है 18 का हुआ था Queensland Australia में and 22 का होगा इंग्लैंड में ठीक है then next आते हमारा Kalo India Youth Games Kalo India Youth Games ये भी बहुत important है एक्जाम में इसे लेट भी question पूछा जाता है तो सबसे पहला edition जो हुआ था 18 में हुआ था वो दल्ली में हुआ था then 19 में आपका हुआ था पुने महाराश्ट्रु में 2020 का हुआ था गुहाटी असम में and 21 का इस साल का जो Kalo India Games होने वाला है वो हरियाना में होने वाला है ठीक है बहुत important है इस साल का जो है वो fourth edition है जो के आपका होने वाला है हरियाना में ठीक है तो ये सारे important sports events जै जो मैंने आज इस वीडियो में cover up किये और after covid जो changes हुए वो सारे changes याँ पे cover up किये हुए और ये वीडियो आपकी आने वाली exam के लिए बहुत important है तो आपको ये सारे events कहां होने वाले है और after covid जो भी changes हुए वो आपको सारे अच्छे से ध्यान में रखने है I hope आपको ये session समझ आया होगा और आपको पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया होगा तो वीडियो का आपको लाइक करना है अपनी जादा से जादा friends के साथ ये शेर करना है और channel को subscribe करना है So guys thanks for watching and have a nice day